शिविर के पहले दिन पहला सवाल शिवांगी से आया है। कह रही हैं कि समझाने वालों से हमेशा सुना है कि मन के विरुद्ध सावधान रहना चाहिए। लोग हमें कहते हैं कि मन के मते न चालिए, लेकिन इच्छाओं, भावनाओं और मन की लहरों से ऊपर उठने की कोई संभावना होती भी है? मन के पार जाना या मन से ऊपर उठना, अर्थ क्या है इसका? शिवांगी, पहले जिसको आप मन कहते हो उसको समझना पड़ेगा, फिर समझ में आएगा कि मन के पार जाना या मन से ऊपर उठना ये बात क्या है, इसमें दम कितना है। ये जो कहा ना, इच्छाएँ हैं, भावनाएँ हैं, मन की लहरें हैं, यही मन है। हुँ? और इसमें ये जो इच्छाएँ उठती हैं, ये विचार आते हैं, भावनाएँ आती हैं, ये आपसे पूछ कर नहीं आती, हुँ? आपकी सहमति से भी नहीं आती। मन अपने आप में एक व्यवस्था है जो आपने बनाई नहीं है और जो आपके नियंत्रण में नहीं है। उसमें जो हो रहा है स्वयं ही हो रहा है, आपकी सहमति से नहीं हो रहा, आपकी अनुमति से नहीं हो रहा। मन आपसे पूछ कर नहीं चल रहा। हाँ, आप ज़रूर मन के गुलाम बन जाते हैं। जो भी भावना, विचार वगैरह उठ रहे हैं, आप उनके पीछे पीछे चलने लग जाते हैं।
अब ये जो व्यवस्था है जिसको मन बोलते हैं, ये बहुत पुरानी है और इसका अपना एक उद्देश्य है और इसका उद्देश्य बस इतना ही है कि चलते रहो। ये एक चलती हुई व्यवस्था है जो बस चलते रहना चाहती है, इसको वास्तव में कहीं पहुंचना नहीं है, इसको बस चलते रहना है, एक गोल गोल चक्कर में घूमते रहना है। वो चक्र में ना घूम रही होती तो शायद कहीं पहुंच भी जाती, पर उसके पास बस एक चक्र है। इच्छा करना, पाना, भोगना, फिर असंतुष्ट हो जाना, फिर इच्छा करना, फिर पाना, फिर भोगना, फिर असंतुष्ट हो जाना। जैसे अब ये एक चक्र हो गया ना, तो ये एक मानसिक व्यवस्था है। इसी तरीके से जन्म लेना, तमाम तरह के बंधनों में बंधे रहकर जीना और फिर मर जाना, और मरने से पहले अपने ही जैसा जीवन जीने के लिए कुछ और लोगों को पैदा करके छोड़ जाना, ये एक मानसिक चक्र है, ये चल रहा है। इसी से आपके विचार आते हैं, इसी से आपकी भावनाएं आती हैं, इसी से आपकी चंचलताएं आती हैं। इसलिए आपको पता नहीं चलता और आप भावुक हो जाते हो या क्रोधित हो जाते हो, बहक जाते हो, फिसल जाते हो, सो जाते हो। फिर बाद में कई बार सोचते भी हो कि अरे उस समय मैंने ऐसी बात कैसे कह दी। वो इसीलिए कह दी क्योंकि जो बात कही गई आपसे पूछ कर नहीं कही गई। आपके सामने कोई चीज़ आती है, तुरंत आपको विचार आ जाता है कि इस चीज़ को चुन लेते हैं, या इस चीज़ को उठा लेते हैं। अब विचार तो आपको बता रहा है कि क्या चुनो, लेकिन इस विचार को आपने नहीं चुना था। आपके सामने कुछ खाने का रखा है और तुरंत आपको विचार आ गया कि चलो इसे खा लेते हैं। तो विचार ने क्या कह दिया है कि क्या चुनाव करो, खाने का चुनाव करो। विचार आपको बता रहा है खाने का चुनाव करो, लेकिन क्या आपने चुना था कि ये विचार आपको आए? तो देख रहे हो, विचार पर आपका चुनाव नहीं चल रहा, लेकिन आपके चुनाव पर विचार का पूरा नियंत्रण, पूरा अधिकार हो गया है। तो ये गुलामी की हालत है। इसीलिए फिर समझाने वालों ने कहा है कि मन से सतर्क रहो, वो तुमसे पूछ कर नहीं चलता, उसके अपने चक्कर हैं, अपने इरादे हैं, उसकी अपनी व्यवस्था है। तुम क्यों उसकी व्यवस्था का शिकार हो जाते हो? क्योंकि जहाँ तक तुम्हारी बात है, तुम अपने लिए एक अलग प्रयोजन रखते हो जीवन का। तुम्हारा प्रयोजन है आज़ाद जीऊँ, भरपूर जीऊँ। और जहाँ तक मन की बात है, उसका प्रयोजन बस ये है कि जैसी आज तक जीवन की व्यवस्था चलती रही है, तुम भी जी लो। तुमसे पूछा जाए तो शायद तुम कह दोगे कि भले ही कम जीऊँ, लेकिन ऊँचा जीऊँ या गहरा जीऊँ। मन की जो प्राकृतिक व्यवस्था है, उसमें ऊंचाई या गहराई के लिए कोई जगह नहीं है। वहाँ बस ये है कि जिए जाओ जिए जाओ। समझ में आ रही बात? तो ये दो अलग अलग इकाइयाँ हो गई, एक मन और एक तुम। एक मन और एक तुम। इसी को थोड़ा और शास्त्रीय भाषा में कह सकते हो, प्रकृति और पुरुष। हम्म? या संसार और मैं, माने अहम। समझ में आ रही बात? किसी भी नाम से इन दोनों को पुकार लो, एक बात पक्की है, ये दोनों अलग अलग हैं भाई। और जितना अलग रखे जाएँ उतना ज़्यादा अच्छा है किसके लिए? तुम्हारे लिए, माने अहम के लिए। उतना ज़्यादा अच्छा है ये जितने अलग रहेंगे। और जितना ज़्यादा तुम प्रकृति की व्यवस्था से लिप्त रहोगे, उतना ज़्यादा अपूर्ण इच्छाओं के शिकार रहोगे। लावारिस होती हैं वो इच्छाएँ, तुम्हें कुछ पता नहीं होगा कहाँ से आ रही हैं। और गुमनाम होती हैं, अपना पता ठिकाना नहीं बताती, बस आ जाती हैं। तुम्हें पता है तुम्हारी इच्छाएँ कहाँ से आती हैं? तो पता है तुम्हारी इच्छाओं का स्रोत कौन है? तो इच्छाएँ क्या हुई फिर? लावारिस। बस इच्छा कहीं से आ जाती है एक गुमनाम अजनबी की तरह और हम पर कब्जा करके चली जाती है। और फिर हमारा क्या काम है? गुलाम की तरह उस इच्छा को पूरी करने की पूरी कोशिश करते रहना और उसमें अपनी ऊर्जा लगा देना, समय लगा देना, ज़िंदगी लगा देना।
तो गुलामी तो गुलामी, ये तो ऐसी गुलामी है जिसमें तुम्हें अपने मालिक का नाम तक नहीं पता। गुलामी तो गुलामी तो ऐसी गुलामी है जिसमें तुम्हें पता भी नहीं होता कि तुम कितने बड़े गुलाम हो। इसलिए समझाने वाले कह गए हैं ना, मन के मते न चालिए। मन के मते चलने का मतलब है बहुत बहुत गहरी गुलामी। अब दूसरी बात तुमने पूछी है कि मन के पार या मन के आगे भी कुछ है क्या? देखो, वो बस एक मुहावरा है। समझाने के लिए एक बात कह दी गई है कि मन के आगे निकलो, मन के पार जाओ। मन के आगे की ज़्यादा बात करोगी तो यही पता चलेगा कि मन के आगे और भी मन है, मन ही मन है। जिस चीज़ की बात कर सको वो मन ही है। जिस भी चीज़ की बात कर सको, कल्पना कर सको, वो सब मन है। हम्म? तो मुद्दा ये नहीं है कि मन के आगे क्या है या पार क्या है। मुद्दा ये है कि तुम्हें सीमाओं का पता होना चाहिए। मन के आगे की जब तुम बात करते हो तो तुम ये कह रहे हो कि मन की सीमा से आगे जाना है। मन की सीमा से आगे जाना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन इतना तो तुमको पता हो ना कि अभी जो कुछ चल रहा है वो मन की सीमा के अंदर ही चल रहा है, माने मानसिक ही है। ये पता होना ज़रूरी है। क्या हमें ये पता नहीं होता अक्सर? हाँ, हमें ये नहीं पता होता। जो कुछ मानसिक होता है हम उसको असली समझ बैठते हैं। एक उदाहरण दिए देता हूँ छोटा सा। आपको कोई भावना आ रही है, कोई फीलिंग, हम्म, और हम सबको आती है, ऐसा तो कोई है नहीं इसे नहीं आती। और जिस क्षण में आपको वो भावना अनुभव हो रही है, उस क्षण में वो भावना आपके लिए सच है। सच है कि नहीं है? सच है कि नहीं है? हम्म? समझाने वालों ने बहुत कहा है, मैं भी आपसे अभी कहना चाहता हूँ, आपके अनुभव में वो निश्चित रूप से सच है, पर वो सच है नहीं। आपको प्रतीत हो रही है, आपको अनुभव हो रही है कि सच है, पर वो वास्तव में सच है नहीं। समझ रहे? अब वो चीज है मन की सीमा के भीतर की, लेकिन हमने उसको मान लिया है सत्य। अब हम फंसेंगे, हम बहुत फंसेंगे।
जैसे कोई धुएँ को पहाड़ मान ले, जैसे कोई आईने में दिख रही छवि को या किसी तस्वीर को इंसान मान ले, फंसेगा ना? वैसे ही मन की सीमाओं के भीतर जो कुछ भी चल रहा होता है, उसको तुमने अगर सच मान लिया तो बहुत बुरा फंसोगे। तो सवाल उठता है उसको क्या माने, झूठ माने? नहीं, बड़ा मुश्किल हो जाएगा उसको झूठ मानना। तो बस ये मान लो कि मानसिक है, मानसिक है, जो हो रहा है मानसिक है। भीतर से बड़ी बेचारगी उठ रही है, हाँ उठ तो रही है, अनुभव हो रही है, हम नहीं कहेंगे कि नहीं हमें ऐसी कोई बेचारगी अनुभव नहीं हो रही, हो रही है। तो वो सच है बेचारगी या झूठ है जो भावना अनुभव हो रही है? देखो सच तो है नहीं और झूठ उसे कह नहीं सकते। कह क्यों नहीं कह सकते झूठ? क्योंकि अनुभव तो हो ही रही है। तो बस इतना कह देंगे कि मानसिक है। समझ में आ रही बात? एक बार तुमने कोई चीज़ कह दी कि मानसिक है, तुमने उसे मन की सीमा के भीतर रख दिया। बस यही करना बहुत ज़रूरी है। मन है, मन है, मन है। और होता यह है कि जो व्यक्ति जानने लग जाता है कि क्या-क्या है ये और कितना कुछ है मन की सीमा के भीतर, वो सीमा तक पहुँच जाता है। सीमा के पार क्या ये मत पूछना, सीमा तक पहुँच जाओ यही बहुत बड़ी बात है। क्योंकि मन के पार अगर कुछ है भी तो उसकी ऐसे चर्चा नहीं की जा सकती। हम्म? क्यों नहीं की जा सकती? क्योंकि मन के भीतर क्या है? मन के भीतर सारा संसार है और मन के भीतर तुम भी तो बैठे हुए हो जो उस संसार का अनुभव लेते रहते हो वहीं बैठ करके। तुम पर भी बिल्कुल छाप और छाया पड़ी हुई है पूरे संसार की, क्योंकि तुमने उम्र भर करा क्या है? संसार के प्रभावों को ही तो सोखा है। अब अगर मन के पार की बात करोगे तो जाहिर सी बात है वहाँ संसार तो नहीं, क्योंकि संसार कहाँ है? मन के भीतर। संसार भी नहीं और तुम भी नहीं, क्योंकि मन के भीतर तुम दोनों ही थे, संसार और मैं। ये जो मैं है ना, ये भी मन के भीतर ही घूमता रहता है। मन के बाहर तो मैं भी नहीं, जब मैं भी नहीं तो मन के बाहर अगर कुछ है भी तो उसकी बात कौन करेगा। इसीलिए मन के पार वगैरह की बात बेईमानी जैसी हो जाती है।
लोग कहते हैं मन के पार निकल आए, मैं को बचाए बचाए। कैसे संभव है? मन के पार तो पार की बात करने वाला मैं भी नहीं बचेगा ना, तो बात कौन करेगा? तो वो बातचीत हम करना नहीं चाहते। अध्यात्म का बिल्कुल कोई उद्देश्य नहीं है मन के पार के किस्से बनाने में। हम्म? ऐसा प्रकाश होता है, ऐसा अनुभव होता है, ऐसा आनंद होता है, ऐसा रस होता है, ऐसा नाद बजता है मन के पार। इस तरह की बातें अगर कहीं हो रही हों तो इतना तो जान ही लेना कि वो बातें आध्यात्मिक नहीं, वो बातें भी मानसिक ही हैं। अध्यात्म मन के पार की बातें करने का नाम नहीं है। मन के भीतर जो कुछ है उसको साफ-साफ समझ लेने का नाम है। छोड़ो मन के पार क्या, मन के भीतर जो कुछ है बस तुम उसे सच का नाम मत दो। दोहरा रहा हूं, जो कुछ भी है, तुम, तुम्हारी भावनाएँ, तुम्हारे विचार, ये पूरा संसार, ये दिखे, ये अनुभव हो, ये, ये जोर डाले, ये बार बार अपना एहसास कराए, तुम हामी भरो, तुम सर हिला के कहो हाँ, तुम प्रतीत तो हो रहे हो, अनुभव तो तुम खूब होते हो, मुस्कुरा दो, लेकिन फिर भी मैं ये नहीं बोलूँगा कि तुम वास्तविक हो। तुम वास्तविक कैसे हो सकते हो? कोई चीज़ अगर वास्तव में है तो उस चीज़ से बिल्कुल भिन्न कोई इकाई चाहिए ना जो उसको सत्यापित कर देगी। हम्म? अब ये खंभा है, हम इसीलिए कह पाते हैं ना कि ये खंभा है क्योंकि यहाँ पर पाँच लोग बैठे हैं और पाँचों उस खंभे से बिल्कुल भिन्न है, अलग हैं, और पाँचों कह पाते हैं, सर्टिफाई कर पाते हैं कि खंभा है। तो किसी चीज़ के होने के लिए ज़रूरी है कि उससे बिल्कुल भिन्न, बिल्कुल भिन्न कोई दूसरी चीज़, कोई दूसरी इकाई आ करके उसका सत्यापन, वेरिफिकेशन कर दे, फिर ठीक है। लेकिन अगर मामला कुछ ऐसा हो कि एक जगह है जहाँ पाँच लोग हैं और पाँचों एक दूसरे के रिश्तेदार ही हैं और पाँचों एक दूसरे को सत्यापित करते हुए, सर्टिफाई करते हुए कह रहे हैं कि साहब हम तो पाँचों बहुत ईमानदार हैं, तो क्या हम मान सकते हैं कि पाँचों ईमानदार हैं? क्यों नहीं मान सकते? क्योंकि वो सब एक दूसरे के रिश्तेदार हैं, वो एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न नहीं है, उनमें आपस में रिश्ता है।
जिन दो में आपस में रिश्ता हो, वो एक दूसरे को कभी भी सच्चाई से जान नहीं सकते, क्योंकि वो एक दूसरे से ही बने हैं। उनमें से एक के पास ये शक्ति नहीं है कि वो दूसरे को बिल्कुल विरक्त होकर के, निरपेक्ष होकर के देख सके। जब देख ही नहीं सकता तो उसकी सच्चाई कैसे पता चलेगी? अपन पता चल सकती है? नहीं चल सकती ना। अब देखो कि संसार में और अहम में क्या रिश्ता है। ये जो हम हैं, ये बने ही किससे हैं? संसार से। जब हम बने ही संसार से हैं तो हम कैसे कह पाएँगे कि संसार झूठ है? नहीं कह सकते ना। सामने गेहूँ रखा है, तुम कह सकते हो कि गेहूँ झूठा है? जो ज़बान तुम चलाओगे ये कहने के लिए कि गेहूँ झूठा है, वो ज़बान भी किससे बनी है? गेहूँ से ही बनी है। तो रिश्ता है, जैसे उन पाँच लोगों में आपस में रिश्ता था और इसलिए उन पाँचों की एक दूसरे के बारे में कही बात मानी नहीं जा सकती, उस बात की कोई वैलिडिटी, ऑथेंटिसिटी नहीं मानी जाएगी ना। ठीक इसी तरीके से इंसान संसार के बारे में जो कुछ कहता है उसमें कोई दम नहीं होगा, क्योंकि हमने अपनी सारी पहचानें ही कहाँ से ली हैं? दुनिया से ली हैं। वो पहचानें हमें दुख देती हों, दर्द देती हों, जो भी देती हैं, लेकिन अब दुनिया से ले तो ली हैं और उन्हीं से हम अपनी हस्ती मानते हैं। समझ में आ रही है बात? इसी चीज़ के खिलाफ सतर्क रखा जाना है कि जी हम दुनिया में रहे हैं, हम जिसने ये सवाल पूछा है, जो सब लोग हम अनुभव लेते हैं, जी हम दुनिया में रहे हैं, लेकिन दुनिया चीज़ क्या है ये पता करने का हमारे पास कोई स्वतंत्र माध्यम नहीं है। हमारे पास कोई रिलायबल एजेंसी नहीं है जिससे हम दुनिया की सच्चाई पता कर सकें, क्योंकि हम बने ही किससे हैं? दुनिया से। तो दुनिया की सच्चाई पता करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल है। दुनिया की सच्चाई इसीलिए कभी भी किसको पता चल सकती है? जो दुनिया से ना बनाओ। तुम्हारे भीतर अगर कुछ ऐसा है जो दुनिया से नहीं बना, सिर्फ वही इकाई, वही बिंदु, वही एजेंसी भीतर की दुनिया की सच्चाई का पता भी कर पाएगा, अन्यथा कुछ नहीं। तो अब देखो शिवांगी, इतना कुछ है, मन के भीतर ही गड़बड़ चल रहा है, और आप पूछ रहे हो कि मन के पार, मन के ऊपर कैसे जाना है। ये कोई पूछने की बात है? मन के भीतर ही इतने खेल चल रहे हैं, गड़बड़ियां चल रही हैं, बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जो बहुत घातक है हमारे लिए, उसका तो पता करें।
समझे बात को? एक बात मैं थोड़ा सा और बोलूँगा, ईमानदारी का तकाजा है। देखो शिवांगी, इस मुद्दे पर मैं पहले बहुत बार बोल चुका हूँ और अभी मैं बोल रहा हूँ तुमसे, लेकिन मुझे ये एहसास हो रहा है बोलते हुए, मैंने पहले जब बोला है कुछ ऐसी बातें समझाने के लिए तो शायद मैंने और सफाई से बोला है और ज़ोर से बोला है, ज़ोर से <laughs> मतलब चिल्ला के नहीं, और ऊर्जा के साथ बोला है। हम्म? अभी मैंने आपसे बात करी, शायद दस मिनट पंद्रह मिनट मैंने कुछ बोला होगा। इस मुद्दे पर पहले शायद मैं आधे घंटे एक घंटे बोल चुका हूँ। तो इसमें मेरा निवेदन रहेगा कि पहले ही जो बोला जा चुका है उस पर थोड़ा गौर करें। हम्म? वक्ता भी हर समय एक सी स्थिति में नहीं होता है, तो कभी लय बिल्कुल बन जाती है, कभी कुछ कारणों से, परिस्थितियों से उतनी नहीं बनती है। हम्म? कई तरीकों से इस मुद्दे पर, मन के मुद्दे पर बोला जा सकता है। पहले बोला भी है और अच्छा हुआ है कि वो सब रिकॉर्डेड है, तो आप उसका फ़ायदा उठाइए, उन सब चीज़ों को देख लीजिएगा।